हेलो दोस्तों, moment academy में आप सभी लोगों को स्वागत है। और जैसा कि प्रीवियस वीडियो में आपने क्वाड्रिलेटरल्स के कुछ प्रूफ डॉक्यूमेंट्स देखे थे, that means properties देखे थे, और आज मैं लेकर आया हूँ उसके क्वेश्चंस। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या कहता है, चलिए देखते हैं। यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर there three angles of a quadrilaterals. ठीक है, लिखा है यहाँ पर थ्री एंगल्स है किसके, क्वाड्रिलेटरल्स के, are fifty four degree comma eighty degree and one sixty degree. ठीक है, तो एक क्वाड्रिलेटरल्स है जिसका एंगल्स है, थ्री एंगल्स दिया गया है, गिवन है, कितना लिया है, fifty four degree, eighty degree and one sixty degree है। ठीक है, लिखा है find the measure of the fourth angle, तो फोर्थ एंगल फाइंड करना है। ठीक है, तो और अगर जिसने मेरा प्रीवियस वीडियो अगर देखा नहीं है तो वो वीडियो पहले देख ले, तब इसको सॉल्व करे, नहीं तो इसको यह समझ में नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है, तो ये क्वाड्रिलेटरल्स है, क्वाड्रिलेटरल कैसा बनता है, तो ये जिनके फोर साइड होते हैं, ठीक है, ये क्वाड्रिलेटरल्स हैं। क्वाड्रिलेटरल्स आप चाहे जैसे बना सकते हैं, लेकिन फोर साइड होना चाहिए। ठीक है, तो इसमें लिखा है, इसमें चाहे आप जो एंगल्स मान लें, angle A, angle B, angle C and angle D. ठीक है, तो फर्स्ट कितना दिया है, एंगल फिफ्टी फोर, तो एंगल फिफ्टी फोर मान लें। ठीक है, एंगल बी मान लेते हैं इसको। ठीक है, सेकेंड का एंगल बी एट्टी है। ठीक, एंगल सी कितना है, वन सिक्सटीन, वन सिक्सटीन है। ठीक है, तो लिखा है वो फाइंड the fourth, fourth मतलब ये, ये हमें क्या करता है, फाइंड करना है। ठीक है, तो हम एंगल फोर्थ को हम मान लेते हैं एक्स, एक्स डिग्री मान लेते हैं। अब इसको सोल्यूशन लिखें, सोल्यूशन, सोल्यूशन में क्या कहता है, हम इसे मान लेते हैं let the fourth angle is x. ठीक है, let the fourth angles is x of किसके, क्वाड्रिलेटरल्स के, of a quadrilaterals, quadrilaterals A B C D. ठीक है, क्वाड्रिलेटरल्स को हम क्या शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं, Q U A D A B C D. ठीक, अब इसको देखें, यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल्स में हमने जब प्रूफ किया था उसमें, तो ये एक क्वाड्रिलेटरल्स में थ्री सिक्सटी डिग्री के एंगल बनते थे। ठीक है, जब मैंने एक क्वाड्रिलेटरल्स प्रूफ किया था, तो इसमें थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल बनता है, ठीक। अगर जिसने वीडियो प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो पहले देख ले तब इसको सॉल्व करें, ठीक। तो ये ना हो गया है। अब देखिए देखिए इसको सम ऑफ ऑल एंगल्स होते हैं, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल्स में, तभी क्या three sixty five, three sixty angle बनते हैं। तो लिखते हैं यहाँ पर फर्स्ट एंगल्स है angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal क्या होता था थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक। आगे देखते हैं एंगल ए कितना है fifty four degree, fifty four degree plus angle B कितना है eighty degree plus angle C कितना दिया है one sixty degree plus angle D कितना दिया फाइंड करना है एक्स, तो एक्स यहाँ पर लिख देते हैं सपोज माने थे, ठीक है, लेट, तो कितना है पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री। अब इसको जब ऐड करें सम करें, ठीक है, तो ऐड करते हैं यहाँ पर फोर जीरो सिक्स कितना हो जाएगा टेन, टेन का जीरो वन कैरी हो जाएगा, ठीक है, फाइव एट का नौ थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन और ये वन फोर्टीन, फोर्टीन और वन कितना हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है, कैरी वन था फिफ्टीन हो जाएगा, फिर वन के बच वन कैरी बचेगा तो ये वन कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, प्लस एक्स डिग्री इक्वल कितना हो जाएगा थ्री सिक्सटी डिग्री। अब जी ये जो टू, टू फिफ्टी डिग्री है, ठीक है, इसको यहाँ ट्रांसफ़र करेंगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक, तो implies x is equal to three sixty degree minus two fifty degree, ठीक है, इतना। अब इसको सॉल्व करें तो x is equal to कितना आएगा, सब्ट्रैक्ट करें तो जीरो में से जीरो गया जीरो ही आएगा, ठीक है, सिक्स में से फाइव गया तो वन, टू में से थ्री, थ्री में से टू गया कितना बचेगा वन बचेगा, that's means x is equal to कितना आएगा वन, वन टेन आएगा, ठीक है, वन हंड्रेड टेन। तो यही एक्स के एक्स की वैल्यू जो है एंगल्स है फोर्थ एंगल्स, तो ये फाइंड हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ लिखते हैं hence, hence the fourth angle is one ten of a quadrilaterals A B C D, ठीक है। तो ये आपका जो एक सोल्यूशन वन था, ठीक है, क्वेश्चन प्रॉब्लम था, तो ये आपका फाइंड हो गया है, जो कि फोर्थ एंगल्स पूछा था, फाइंड करना था। तो ये फोर्थ एंगल कितना आया, वन टेन डिग्री आया है, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, लिखा है यहाँ पर the four angles of a quadrilaterals are in the ratio, ठीक है। तो ये फोर एंगल्स है क्वाड्रिलेटरल्स के, जो किस किसमें दिया गया है, रेशियो में दिया गया है, ठीक है। लिखा है यहाँ पर two two ratio, three ratio, five ratio and eight ratio, ठीक है, एट। तो फाइंड द एंगल्स, तो ये इसमें फोर एंगल्स, फोर एंगल्स दिया है रेशियो में, और उसको एंगल्स, फोर एंगल्स फाइंड करना है, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। तो हम इसमें इसको सॉल्व करें तो पहले इसको मान लेते हैं, अगर ये यहाँ पर एक्स मान लेते हैं आप, ठीक है, मान लेते हैं let, let the measure of the angles, measure of the angles, ठीक है, ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स, quadrilateral, क्वाड्रिलेटरल्स, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल्स आर क्या हो जाएगा टू एक्स डिग्री, ठीक है, टू एक्स डिग्री हो जाएगा, कॉमा थ्री एक्स डिग्री हो जाएगा, फाइव एक्स डिग्री हो जाएगा और एंड एक्स डिग्री हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। तो हम इसको ये हो गया। अगर हम इसमें ये जो क्वाड्रिलेटरल्स है तो फोर क्वाड्रिलेटरल्स में जो जितना होता था sum of all angles is equal to three sixty degree होता था, ठीक है। अगर इसमें फार्मूला लगाएँ तो एंगल्स क्या हो जाएगा, एक ग्राफ बनाते हैं पहले, ठीक है, आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। तो ये ग्राफ हो जाए, ठीक है। तो ये ए है, angle A, angle B, angle C and angle D. तो एंगल कितना दिया है, टू एक्स डिग्री, ठीक है, angle B three x degree, angle C five x degree, angle D कितना है एट एक्स डिग्री, ठीक है। ये क्वाड्रिलेटरल्स है, तो क्वाड्रिलेटरल्स में एंगल बनते हैं थ्री सिक्सटी डिग्री के एंगल बनते हैं, ठीक है। तो एंगल क्या निकलेगा, angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal three sixty degree, okay. अब जब यहाँ एंगल वन का एंगल ए के वैल्यू दिया है टू एक्स, ठीक है, प्लस एंगल बी कितना दिया है three x plus angle C कितना दिया है फाइव एक्स डिग्री, ठीक है, सब में एक डिग्री हो जाएगा। एंड, एंड एंगल डी कितना दिया है eight degree, eight x degree equal three sixty degree, ठीक है। और इसको सम करें तो कितना आएगा, तो ये टू फाइव हो जाएगा, फाइव और टेन, टेन और एटीन हो जाएगा, ठीक है। तो eighteen x degree equal three sixty degree, तो एक्स इज इक्वल टू कितना आएगा थ्री सिक्सटी डिग्री अपॉन में एटी डिग्री, ठीक है। एट जो प्रोडक्ट में होता है तो प्रोडक्ट क्या होता है अपॉन में आता है, तो इस आप सब इसको कटेगा तो एट से एटीन से, तो एट एटीन हो जाए एटीन, एटीन टू जा कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स आइए जीरो हो जाएगा, तो कितना आएगा x is equal to twenty degree, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू कितना आया ट्वेंटी डिग्री। अगर इसमें फो, एंगल फोर, एंगल ए जो दिया है, एंगल ए में कितना दिया है टू एक्स, ठीक है। अगर यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या करना ट्वेंटी रखूँ, पुट करूँ तो कितना आएगा फोर्टी डिग्री हो जाएगा। डेट्स मीन इसका एंगल जो है फोर्टी डिग्री हो जाएगा। और इसी प्रकार क्या कहते हैं एंगल बी की वैल्यू फाइंड करूँ तो कितना है three x degree equal three into, ठीक है, एक्स की वैल्यू कितना है ट्वेंटी इक्वल कौन आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। एंगल सी की वैल-, की वैल्यू फाइंड करूँ तो कितना हो जाएगा five x degree equal five into twenty degree, then कितना आएगा हंड्रेड डिग्री आ जाएगा। एंड एंगल डी की वैल्यू फाइंड करूँ तो कितना आएगा eight x degree equal eight into x की वैल्यू ट्वेंटी इक्वल कितना हो जाएगा वन सिक्सटीन डिग्री, ठीक है। तो वन सिक्सटी डिग्री एंगल्स हो जाएगा। तो यही पूछा था जो कि फोर एंगल दिया, दिया था रेशियो में क्वाड्रिलेटरल्स के, ठीक है। तो हम क्या करना है, फाइंड द एंगल्स पूछा था। तो ये जो एंगल्स निकले हैं, angle A, angle B, angle C, किसके निकले हैं? एंगल ए की मान वैल्यू है फोर्टीन डिग्री, एंगल बी की वैल्यू है सिक्सटी डिग्री, एंगल सी की डिग्री है hundred degree and angle D की है वन सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो ये आपका क्या, क्या होता है, जो क्वेश्चंस है, ठीक है, ये जो प्रॉब्लम्स है इसका सोल्यूशन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो ये पूरा आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा फाइनली। तो मिलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, लिखा है the measure of two angles of a quadrilaterals, ठीक है। तो दो एंगल्स दिया गया है क्वाड्रिलेटरल्स के, क्या क्या दिया है, one fifteen degree and forty five degree, ठीक है। तो एक क्वाड्रिलेटरल्स के दो एंगल्स दिया गया है, तो one fifty degree and forty five degree दिया है। लिखा पर एंड एंगल्स टू आर्स इक्वल्स, और क्या है, एंगल जो है इक्वल्स टू है, ठीक है, इक्वल है। तो find the measure of each of the equal angles, तो जो एंगल्स इक्वल होंगे तो उसको क्या कहते हैं, फाइंड करना है। तो अगर हम यहाँ ग्राफ बनाएं, ठीक है, ठीक, ये कितना है, मान लेते हैं इसको वन फिफ्टीन डिग्री और ये जो है फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। और ये जो एंगल्स एक्स, एक्स है और ये भी एंगल्स है जो, ये क्या है, सब इक्वल है, ठीक है। एंगल्स ये और एंगल्स ये जो है, मान लेते हैं इसको A B C and D, जो एंगल्स बी और डी जो है एंगल्स, ये सारे क्या है, इक्वल हैं, ठीक है। टू एंगल्स क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो इसमें आप ग्राफ चाहे जैसे बना सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। तो इसमें सॉल्व करें सॉल्यूशन, तो मान लेते हैं let, let the measure of each of the equal angles, ठीक है। अगर हमने इक्वल एंगल्स का टू एंगल्स मान लेते हैं एक्स है, ठीक है, तो इतना मान लिया, ठीक है। अगर हमने क्या कहते हैं एक क्वाड्रिलेटरल्स है, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल्स के हमने दो एंगल्स का, हमने दो इक्वल एंगल्स का हमने मान लिया है, एक्स एंगल्स मान लिया है, ठीक है, मान लिया है लेट्स, ठीक है। तो इसको आपको सॉल्व करें तो एक क्वाड्रिलेटरल्स में हम जानते थे कि थ्री सिक्सटी का एंगल बनता है, तो हम फार्मूला लगा दें तो angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal three sixty degree, ठीक है। अब एंगल ए पता है, फाइंड दिया गया वैल्यू, ठीक है सबका, तो मान लेते हैं आप one fifteen degree plus angle B की वैल्यू कितना दिया है एक्स, ठीक है, एक्स प्लस एंगल सी है कितना दिया है forty five degree, angle D कितना दिया है एक्स, ठीक है, इक्वल कितना जाएगा थ्री सिक्सटी डिग्री। इसमें आप चाहे इसमें मान इसको फोर्टी फाइव यहाँ लिख सकते हैं और इसको यहाँ लिख सकते हैं, चाहे जैसा चाहे जहाँ आप अपने सुविधा अनुसार चाहे जहाँ लिख सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। अगर हम इसमें क्या करते हैं इसको सॉल्व करें, ऐड करें तो कितना आएगा, तो ये फाइव फाइव कितना हो जाएगा टेन, टेन का जीरो वन कैरी हो जाएगा, ठीक है, वन आइए फोर और वन कैरी था सिक्स, सिक्स हो जाएगा, आइए one, that means one sixty degree plus ये एक्स है, ये भी एक्स है, तो कितना हो जाएगा two x equal three sixty degree, ठीक है। अब इसको जब यहाँ ट्रांसफ़र करें, ठीक है, वन सिक्सटी को यहाँ ट्रांसफ़र करें तो वन सिक्सटी जो है माइनस में हो जाएगा, जो कि प्लस में हाइड है, तो two x equal three sixty degree minus one sixty degree, okay. आगे सॉल्व करें तो टू एक्स इक्वल कितना आएगा, टू हंड्रेड आएगा, ठीक है, two hundred degree and x is equal to कितना आएगा, जो टू प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट में होता है तो नीचे आता है, ठीक है, अपॉन में, तो टू हंड्रेड अपॉन में टू, अगर टू से कट जाएगा तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, ठीक है, तो ये हंड्रेड आ जाएगा, that's means x is equal to hundred degree. तो ये जो एंगल बी है, एंगल डी है, तो ये आपका एंगल क्या, ये हंड्रेड डिग्री एंगल आ जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा, हंड्रेड डिग्री का एंगल फाइंड हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope को इस वीडियो में आप जो आपने देखा आपको समझ में आया होगा, अगर ठीक है, तो अगर इस वीडियो पे आप जो भी आपने I hope, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, ठीक है, ओके बाय बाय।